हेलो एवरीवन, हाय, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing well. So I welcome you all on this e-learning platform of Padhlo India. और जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं हूं आपका इंग्लिश मेंटर प्रदीप और आपको रोज़ कुछ ना कुछ सिखा करके जाता हूं नया। तो आइए आज कुछ नया सीखते हैं इस पर। सबसे पहली चीज़ ये कि आप लोग अभी ग्रामर और राइटिंग के सेक्शंस को देख रहे हैं और जल्दी ही आप लोगों के लिए लिटरेचर वाला सेक्शन भी अवेलेबल हो जाएगा। So just keep following that. आप लोगों को ज़रूर कुछ ना कुछ uh, अच्छा उसके अंदर भी मिलेगा। उससे सीखने की ज़रूरत है क्योंकि बहुत सारे जो NIOS हमारे कैंडिडेट्स हैं वो लोग uh, अभी स्कूल्स में या फिर अपने स्टडी सेंटर्स पर नहीं जा पा रहे हैं। तो कोई इशू नहीं है, आप लोग इस पर इसको फॉलो करिए, पूरा का पूरा सेशन देखिए। होपफुली uh, आपको सारी बातें इसके ऊपर ही समझ में आ जाएंगी, आपको क्या करना है, एग्जाम कैसे देना है, and you don't have to worry at all about your exams, क्योंकि अब है आपके साथ आपका साथी that is Padhlo India. और होपफुली आप लोग जितने भी हमारे फैकल्टी मेंबर्स एजुकेटर्स इस पर आ रहे हैं उससे पूरा फायदा आप लोग उठा रहे होंगे। तो चलिए आइए सीखते हैं आज कुछ नया। तो आज के सेशन में आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, जैसा कि स्क्रीन पर देख सकते हैं, आज का जो टॉपिक है that is non finite verbs. तो बात करेंगे हम आज नॉन फाइनाइट वर्ब्स की। नॉन फाइनाइट वर्ब्स क्या होते हैं? सबसे पहले ये कि ये सवाल सबके माइंड में आता है कि भाई ये नॉन फाइनाइट वर्ब्स तो सुना है, लेकिन ये नॉन फाइनाइट जैसी कौन सी वर्ब आ गई, या फिर फाइनाइट वर्ब ही क्या होती है। मतलब अगर हमने इसको ग्रामर में बहुत ज्यादा नहीं पढ़ा होगा तो थोड़ा सा ये एक नया हमें टॉपिक लगेगा, लेकिन इसको हम चलिए समझते हैं। पहले समझ करके देखेंगे कि ये कितना इसके अंदर क्या क्या चीज़ें ऐसी हैं जो हमें पढ़ लेनी चाहिए, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगी। और मैं आपको ये चीज़ बता दूं कि अश्योर कर दूं कि इससे कम से कम टू टू थ्री मार्क्स का एग्जाम में जरूर आएगा, कम से कम दो से तीन नंबर, ठीक है। देखिए जो बड़े लॉन्ग टाइप ऑफ आंसर्स होते हैं वो आपके राइटिंग सेक्शन में, जैसे लेटर हो गया या फिर रिपोर्ट राइटिंग हो गई, वो वहां पर पूछे जाते हैं। लेकिन ग्रामर से ज्यादातर जो क्वेश्चंस होते हैं, जैसे वॉइस का क्वेश्चन हो गया, टेंसेस, वर्ब्स, इन सब से जो क्वेश्चंस बनते हैं वो मैक्सिमम दो से तीन मार्क्स के ही बनते हैं। तो आइए समझते हैं जरा, देखते हैं। सबसे पहले ध्यान दें कि जो नॉन फाइनाइट वर्ब्स हैं इसके तीन पार्ट्स बताए गए। सबसे पहले माइंड में सिर्फ एक चीज रखनी है कि ये है क्या चीज, this is what, ये एक तरह का क्या है, वर्ब है। ध्यान देना है कि जो हम टाइप पढ़ रहे हैं वो है क्या चीज, वो एक तरह का वर्ब है। वर्ब मींस एक्शन या फिर कोई काम जो आप करते हैं वही वर्ब है, ठीक है। एक बहुत ही सिंपल भाषा में बात करें तो काम, एक्शन या फिर कोई क्रिया आप बोलते हैं हिंदी में, वही क्या है हमारा, वही हमारा वर्ब होता है। तो आइए समझते हैं।
इसके अंदर तीन पार्ट्स हैं हमारे, जीरंड्स, ठीक है, इन्फिनिटिव्स और फिर तीसरा है क्या, पार्टिसिपल्स। ध्यान रखना है तीन पार्ट्स हैं, क्या क्या बताया मैंने आपको, जीरंड्स, इन्फिनिटिव्स और क्या चीज, पार्टिसिपल्स। तो ये तीनों पार्ट्स आपको ध्यान रखने हैं कि ये तीन पार्ट्स ही हमें इस नॉन फाइनाइट्स में पढ़ना होगा, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। सबसे पहले देखिए बोर्ड पर क्या लिखा हुआ है, लिखा है आपका इन्फिनिटिव्स, जीरंड्स और पार्टिसिपल्स। इसको अलग-अलग करके डिफाइन करके बताया गया है, ठीक है। डेफिनेशंस को समझेंगे, साथ में ये भी बताऊंगा कि इन वर्ब्स को सेंटेंसेस में आप किस तरीके से इस्तेमाल करते हैं। तो पहले आपको क्या करना है, ये जो एग्जाम्पल्स गिवन है इनको पढ़ लीजिए, ठीक है, तो इससे आपको हेल्प मिल जाएगी, ठीक है। कहता है कि I have given him my notebook, ठीक है, क्या कहता है, I have given him my notebook. तो यहां पर जो आप ये कह रहे हैं कि हैव गिवन, ठीक है ना, अब ये जो वर्ब है गिवन, ये, ये डिफाइन कर रहा है आगे जो आया हुआ ऑब्जेक्ट है उसको पूरा का पूरा क्या करता है, इंटरप्रेट करता है, समझाता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, अगला कहते हैं I like to give him money. अब यहां पर आपको ये देखना है कि जो ये टू गिव लिखा हुआ है इसके आगे भी आपको ऑब्जेक्ट मिलता है, लेकिन थोड़ा डिफरेंस आया है। इसके अंदर टू का कोई यूज नहीं किया गया, लेकिन नीचे वाले सेंटेंस में if you see there is use of to also. तो टू प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ गया। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज बता दूं, अभी हमने यहाँ पर नहीं पढ़ा है लेकिन आपको समझा देता हूं कि जितने भी आपके इन्फिनिटिव्स हैं, इन्फिनिटिव के अंदर ध्यान रखिएगा दो तरह का इन्फिनिटिव होता है, एक तो जनरल इन्फिनिटिव होता है और एक होता है आपका बेयर इन्फिनिटिव, ठीक है। एक जनरल इन्फिनिटिव है और दूसरा है क्या, बेयर इन्फिनिटिव। तो।